तो गाइस स्वागत है आप सभी का एक न्यू वीडियो में। wwe का आने वाला premium live event crown jewel है और ऑलमोस्ट सारे मैचेस को wwe ने वहां पर कंफर्म कर ही दिया है। तो इस वीडियो में मैं उन सारे मैचेस की विनर प्रेडिक्शन करने वाला हूं, यानी मेरे अकॉर्डिंग किस मैच का क्या रिजल्ट होगा, कौन सुपरस्टार अपने मैच को जीतने वाला है, कौन हारने वाला है, इन सारी चीजों के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो ये वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होगी, वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो मेरा नाम है अमन, आप देख रहे हैं Wrestle Bug। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको बता दूं, wwe ने यहाँ पर आठ मैचेस को कंफर्म किया हुआ है और इसमें से कुछ मैचेस तो ऐसे हैं जो कि मुझे लगता है एक प्रीमियम लाइव इवेंट वाले मैच है, लेकिन wwe ने जबरदस्ती उन्हें इस प्रीमियम लाइव इवेंट में घुसेड़ दिया है। लेकिन चलो कोई बात नहीं, उन मैचेस के बारे में भी इस वीडियो में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं हमारे visionary revolutionary Seth freaking Rollins versus Drew McIntyre की मैच की, जो कि होगा for the world heavyweight championship. तो गाइस ये मैच सुनने में काफी ज्यादा कमाल का लग रहा है, क्योंकि एक तरफ हमारे सेथ रॉलिंस हैं, वहीं दूसरी तरफ हमारे ड्रू मैकेंटायर हैं। तो मतलब मैच तो ये कमाल का होने वाला है और कहीं ना कहीं काफी सारे फैंस ये चाहते हैं कि ड्रू मैकेंटायर को चैंपियन बना दिया जाए, क्योंकि जब वो चैंपियन बने थे उस समय वो बिना ऑडियंस के थे, यानी उस समय पर वो कोरोना वाला सीन चल रहा था, तो ऑडियंस के सामने वो कभी चैंपियन रही नहीं। तो ऐसे में उनकी भी ये इच्छा थी कि वो ऑडियंस के सामने एक चैंपियन बनकर आए। लेकिन वहीं अगर हम दूसरी तरफ देखें तो जो सेथ रॉलिंस है उन्हें wwe एक फाइटिंग चैंपियन के तौर पर दिखा रही है। वो हर बार अपनी चैंपियनशिप को डिफेंड करते हैं और उसे रिटेन भी कर जाते हैं। तो ऐसे में अगर मैं यहाँ पर विनर की बात करूं तो मेरी प्रेडिक्शन यही रहेगी कि यहाँ पर सेथ रॉलिंस एक बार फिर से अपनी चैंपियनशिप को रिटेन करने वाले हैं। और वैसे भी मुझे लगता है इनकी राइवलरी अभी खत्म होने वाली है, कम से कम इनके दो या फिर तीन मैच तो होने वाले हैं। लेकिन अगर यहाँ पर विनर की बात आए तो मेरे हिसाब से यहाँ पर सेथ रॉलिंस अपनी चैंपियनशिप को रिटेन करने वाले हैं और वो बने रहेंगे हमारे वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियन। तो गाइस अगले मैच की बात करें तो ये होगा हमारे six one nine Rey Mysterio versus the Maverick Logan Paul के बीच। और ये मैच भी काफी ज्यादा कमाल का होगा, उसमें कोई भी शक नहीं, क्योंकि एक तरफ हमारे the flying legend यानी रे मिस्टीरियो है जो कि काफी कमाल के हाई फ्लाइंग मूव परफॉर्म करते हैं, वहीं दूसरी तरफ हमारे लोगन पॉल हैं जिन्होंने रिसेंट टाइम में खुद को काफी ज्यादा प्रूव किया। रोमन रेंस के खिलाफ हमने उनका मैच देखा, रिकोशे के खिलाफ हमने उनका मैच देखा और वहां पर उनकी परफॉर्मेंस काफी ज्यादा कमाल की थी। हम मान सकते हैं यहाँ पर भी उनकी परफॉर्मेंस काफी ज्यादा कमाल की होने वाली है। लेकिन ये एक यूनाइटेड स्टेट चैंपियनशिप मैच है तो मुझे लगता है यहाँ पर लोगन पॉल की जीत होने वाली है, क्योंकि वो एक पार्ट टाइमर है, वहीं रे मिस्टीरियो एक फुल टाइमर सुपरस्टार है। तो ऐसे में मुझे लगता है wwe अगर ये टाइटल किसी को देगी भी तो वो एक फुल टाइम सुपरस्टार होगा, ना कि लोगन पॉल होंगे। तो मेरे हिसाब से तो इस मैच में यहाँ पर रे मिस्टीरियो की जीत होने वाली है और वो स्टिल रिटेन करने वाले हैं अपनी यूनाइटेड स्टेट चैंपियनशिप को। अगले मैच की बात करें गाइस तो उस मैच से मैं खुद काफी ज्यादा डिसअपॉइंट हूँ। जी हाँ गाइस, मैं बात कर रहा हूँ सैमी ज़ेन वर्सेस जेडी मैकडोना के मैच की, जो कि होने वाला है crown jewel के किक ऑफ में। और ये मैच कहीं से भी मुझे एक प्रीमियम लाइव इवेंट वाला मैच तो बिल्कुल नहीं लग रहा है, क्योंकि एक तरफ सैमी ज़ेन है, उन्हें तो हम मानते हैं चलो उन्होंने रिसेंट टाइम में खुद को काफी ज्यादा प्रूव किया है, लेकिन दूसरी तरफ जेडी मैकडोना है जो कि अभी अभी रॉ पर आए हैं और अभी उन्हें एक प्रीमियम लाइव इवेंट वाला मैच दे दिया है। और अगर उनकी जगह सैमी ज़ेन का कोई और अपोनेंट होता तो कहीं ना कहीं इस मैच के लिए मैं एक्साइटेड ज़रूर रहता, लेकिन इस मैच से मेरी एक्साइटमेंट तो खत्म हो ही चुकी है। लेकिन अगर हम यहाँ पर सिंपली विनर की बात करें तो मुझे लगता है सैमी ज़ेन बड़ी आसानी से इस मैच को जीतने वाले हैं और मेरे प्रेडिक्शन यहाँ पर सैमी ज़ेन के लिए रहेगी कि वो यहाँ पर हराने वाले हैं जेडी मैकडोना को। अब बात कर लेते हैं guys women's world championship match की, जो कि इस बार एक फैटल फाइव वे मैच होने वाला है, जहाँ पर काफी बड़ी बड़ी सुपरस्टार हमें देखने को मिलेंगे, जैसे कि रिया रिप्ली हो गई, रक्वेल रॉड्रिगेज हो गई, सेना बेजलर भी इस मैच में, नाया जैक्स होने वाली है और जो स्टार्क भी होने वाली है। तो ये मैच सच में एक धमाका होने वाला है, क्योंकि इस मैच में काफी भारी भरकम सुपरस्टार है। लेकिन अगर हम यहाँ पर विनर की बात करें तो मुझे लगता है यहाँ पर रिया रिप्ली अपने चैंपियनशिप को रिटेन करने वाली है, क्योंकि जजमेंट डे जिस तरह से आजकल रॉ पर राज कर रही है तो मुझे लगता है जब तक जजमेंट डे का दबदबा चल रहा है तब तक रिया रिप्ली का भी चलेगा और स्टिल वो यहाँ पर चैंपियन रहने वाली है। तो मेरी प्रेडिक्शन तो ये रहेगी कि रिया रिप्ली यहाँ पर अपने चैंपियनशिप को रिटेन करने वाली है और वो बनी रहेंगे हमारे वुमेन्स वर्ल्ड चैंपियन। अगले मैच की बात करें तो ये होने वाला है डब्ल्यू वुमेन्स चैंपियनशिप मैच, जहां पर इयो स्काई सामना करने वाली है बियांका ब्लेयर का। और इस मैच में भी ज्यादा कुछ मैं बोलना चाहूंगा नहीं, क्योंकि मुझे लगता है यहाँ पर डैमेज कंट्रोल की कोई ना कोई इन्वॉल्वमेंट होने वाली है, जिसकी वजह से हमें इयो स्काई यहाँ पर जीतते हुए नजर आएंगे और वो रिटेन कर जाएंगे अपनी डब्ल्यू वुमेन्स चैंपियनशिप को। अब बात कर लेते हैं गाइस हमारे the American Nightmare Cody Rhodes versus the Señor Money in the Bank Damian Priest के मैच की। और इस मैच में भी मुझे लगता है यहाँ पर काफी ज्यादा केओस होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर जजमेंट डे की इन्वॉल्वमेंट तो होगी, साथ ही साथ यहाँ पर शायद जे उसो के आने के भी काफी ज्यादा चांसेस हैं। लेकिन अगर हम यहाँ पर विनर की बात करें तो मेरे हिसाब से इस मैच को कोडी रोड्स ही जीतेंगे, क्योंकि कोडी रोड्स को डब्ल्यू काफी अच्छा बुक करती है और शायद आगे जाकर वो रोमन रेंस को भी फेस करने वाला है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पर उन्हें जीत तो मिलनी चाहिए और वो यहाँ पर हराने वाले हैं डेमियन प्रीस्ट को। लेकिन इस मैच को देखने में और भी ज्यादा मजा तब आता जब इस मैच में Money in the Bank briefcase on the line होता, लेकिन चलो कोई बात नहीं, हम ये मैच ही देख लेंगे। तो अगला मैच एक लेजेंडरी सुपरस्टार का होने वाला है, जो कि है हमारे 16 time world champion mister hustle loyalty and respect यानी John Cena versus Solo Sikoa के बीच। और ये मैच भी काफी ज्यादा कमाल का होने वाला है, क्योंकि जॉन सीना ने कहा है कि उन्होंने काफी लंबे टाइम से एक सिंगल्स मैच नहीं जीता है और इसीलिए उन्होंने एक सिंगल्स मैच डिमांड किया था, जहां पर उनके चैलेंजर बन के आए थे यहाँ पर सोलो सिकोआ। तो इस मैच को देखने में भी काफी ज्यादा मजा आने वाला है, क्योंकि जॉन सीना के लिए कहीं ना कहीं सोलो सिकोआ एक टफ कॉम्पिटिटर होने वाला है। और मेरे हिसाब से यहाँ पर जिमी उसो के भी इन्वॉल्वमेंट होने वाले है, तो क्या पता यहाँ पर हमें एजे स्टाइल्स के रिटर्न भी देखने को मिले। लेकिन यहाँ पर जो भी हो, मुझे लगता है स्टिल यहाँ पर जीत हमारे सिक्सटीन टाइम वर्ल्ड चैंपियन यानी जॉन सीना की होने वाली है और फाइनली काफी लंबे टाइम बाद उन्हें एक सिंगल्स मैच में विक्ट्री मिलेगी। तो गाइज अब बात कर लेते हैं हमारे मेन इवेंट की, जो कि होने वाला है हमारे tribal chief head of the table Roman Reigns versus L A Knight के बीच for the undisputed universal heavyweight championship. और ये match one of the fan favourite match है, क्योंकि एक तरफ यहाँ पर रोमन रेंस है, वहीं दूसरी तरफ हमारे एल ए नाइट है। तो मैच की अगर हम बात करें तो मैच काफी ज्यादा बवाल होने वाला है, क्योंकि एल ए नाइट को हमने देखा ही है रिसेंटली वो काफी कमाल कमाल के मैच दे रहे हैं। वहीं रोमन रेंस के बारे में तो मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है, वो काफी टाइम से अच्छे मैच देते आ रहे हैं। तो ऐसे में मैच तो ये काफी अच्छा होगा ही और शायद यहाँ पर हमें ब्लड लाइन की इन्वॉल्वमेंट भी देखने को मिल सकती है। और अगर यहाँ पर ब्लड लाइन आती है तो शायद यहाँ पर जॉन सीना भी आए, एजे स्टाइल्स भी आए। लेकिन सबसे बड़ा सवाल जो इस नाइट का होने वाला है वो ये है कि क्या डेमियन प्रीस्ट यहाँ पर अपना money in the bank cash in करेंगे या फिर वो सेथ रॉलिंस वाले मैच में अपना कैश इन करने वाले हैं, क्या वो करने वाले हैं, तो वो भी एक काफी बड़ा सवाल रहने वाला है यहाँ पर। पर अगर हम बात करें यहाँ पर विनर की, तो मुझे लगता है स्टिल हमारे ट्राइबल चीफ रोमन रेंस इस मैच को जीतने वाले हैं और वो रिटेन कर जाएंगे अपनी अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप को, क्योंकि भले ही एलए नाइट को इस समय पर काफी ज्यादा पसंद किया जा रहा है और धीरे धीरे वो काफी ज्यादा ऊपर जा रहे हैं, लेकिन रोमन रेंस के रिकॉर्ड को भी हमें भूलना नहीं चाहिए। उन्हें एक हजार से भी ऊपर दिन हो चुके हैं और अभी भी वो स्टिल चैंपियन है। काफी बड़े बड़े सुपरस्टार आए लेकिन कोई भी उन्हें हरा नहीं पाया। तो अब ऐसे में मुझे लगता है कि एलए नाइट भी उन्हें नहीं हराने वाले हैं और कहीं ना कहीं रेसलमेनिया 40 तक तो रोमन रेंस चैंपियन रहने ही वाले हैं। तो मेरी प्रेडिक्शन यहाँ पर रोमन रेंस के लिए होगी कि वो इस मैच को जीतने वाले हैं और वो यहाँ पर हरा देंगे एल ए नाइट को। तो गाइस ये थी मेरी match card prediction for the crown jewel 2023। आपकी crown jewel के लिए क्या प्रेडिक्शन है आप वो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं कि आपके हिसाब से कौन जीतने वाला है, कौन हारने वाला है। साथ ही साथ अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते रहेंगे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।